गाइस, तो Arduino Programming का एक मास्टर कोर्स हम लोग फिर से लॉन्च कर रहे हैं और ये कोर्स हमारा स्टार्ट होने वाला है 25 तारीख से। बिल्कुल, ये जो हमारा 25 तारीख आने वाला है, 25 मार्च, राइट, 25 मार्च से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। और काफ़ी लोग जो पिछले बैच में छूट गए थे उन सबको यहाँ पे मैं एडमिट करने का सोच रहा हूँ। अगेन सीट लिमिटेड है, आपको ध्यान से एक एक चीज़ को पहले एंड तक सुनना है। मैं सारी बातें अभी बताऊंगा इस कोर्स से रिलेटेड सारी चीज़ें, आप पहले ध्यान से सुनो सारी बातें, राइट। इस बार मैं सोच रहा हूँ कि हमारे कंट्री से बाहर भी बहुत सारे लोग अप्लाई करते हैं, बेसिकली इंडिया से बाहर बहुत सारे लोग अप्लाई करते हैं, बट मैं उनको एडमिट नहीं कर रहा था। बट मेरा इस बार फुल प्लान है कि मैं उनको भी एडमिट करूं, है ना। अगेन मैं बार बार इस चीज़ को बोल रहा हूँ कि सीट लिमिटेड है, ओके। मैं ज़्यादा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को लेता नहीं हूँ क्योंकि मैं हर एक से कम्युनिकेट भी करता हूँ। एक टॉपिक पढ़ाने के बाद मैं हर एक से पूछता हूँ और ये करने में अगर मैंने ज़्यादा स्टूडेंट ले लिया तो मुझे ज़्यादा टाइम लगेगा, इसीलिए मैं लिमिटेड नंबर ऑफ स्टूडेंट को ही लेता हूँ, ओके। चलिए सबसे पहले मैं बात कर देता हूँ कि इस कोर्स का कंटेंट क्या होगा। देखो मैंने इस कोर्स को ना दो पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। बिल्कुल मैंने इस कोर्स को दो पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, एक लेवल वन और एक लेवल टू, राइट। लेवल वन में, अच्छा एक और बात, ये कोर्स किन के लिए है सबसे पहले हम ये बात कर लेते हैं, ठीक है। देखो ये कोर्स उनके लिए है जिनको कुछ भी नहीं आता है, वो भी इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, और जिनको थोड़ा बहुत नॉलेज है वो भी इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। इस कोर्स को करने के बाद मैं आपको गारंटी देता हूं कि आप हर एक लाइन को बढ़िया तरीके से समझ पा रहे होगे, क्या लॉजिक है वो आप अप्लाई कर पा रहे होगे। मैं हमेशा बोलता हूं कि आपको लॉजिकली स्ट्रांग बनना है और मैं वो पूरा कोशिश करता हूं कि आपको लॉजिकली पूरा अच्छे तरीके से स्ट्रांग करवाया जाए, राइट। तो आपको ये कोर्स जरूर से ज्वाइन करना चाहिए अगर आप आ, सीखना चाहते हो सारी चीज़ें लाइन बाय लाइन, राइट। अपना खुद का फ्रेश कोड आप किसी प्रोजेक्ट के लिए अगर आप करना चाहोगे तो डेफिनेटली इस कोर्स के बाद आप अपना प्रोजेक्ट के लिए खुद से फ्रेश कोड लिख पाओगे। या अगर आप कहीं से कोड डाउनलोड करते हो तो हर एक लाइन आपको समझ में आ रहा होगा, इस बात की गारंटी मैं देता हूँ। आप उसमें कुछ मॉडिफिकेशन भी कर पाओगे, राइट। तो देखो अक्सर होता क्या है ना कि हम कोड कहीं से डाउनलोड कर लिए, कोड कहीं से डाउनलोड कर लिए, उसके बाद क्या करते हैं कि अगर हमें प्रोग्रामिंग का बेसिक नॉलेज नहीं है तो हम वहाँ पे कुछ भी मॉडिफिकेशन वगैरह नहीं कर पाते। या हम फ्रेश कोड लिखना चाह रहे हो, हो सके हम कुछ अलग तरह का चीज़ बनाना चाह रहे होंगे, कुछ मशीन वगैरह बनाना चाह रहे होंगे, कुछ भी तरह का प्रोजेक्ट हम बनाना चाह रहे होंगे, लेकिन अगर हमको मान लो कि प्रोग्रामिंग का बेसिक नॉलेज नहीं है तो फिर आप वहाँ पे फंस जाते हो, राइट। तो इस कोर्स को करने के बाद आप वो सारी चीज़ें कर पा रहे होगे खुद से, आपको प्रोग्रामिंग के लिए किसी और पे डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा। डेफिनेटली मैं यही चाहता हूँ, ओके। तो देखो सबसे पहले मैंने दो लेवल में इसको डिवाइड किया हुआ है। पहला लेवल में हम क्या करेंगे, प्रोग्रामिंग का सारा कॉन्सेप्ट सीखेंगे बहुत ही डीपली। देखो एक होता है ना कि किसी किसी को हाँ बस वेरिएबल पता है कि ऊपर ऊपर के वेरिएबल क्या होता है, if else मालूम है कि क्या होता है, लूप क्या होता है ऊपर ऊपर पता है, फंक्शन क्या होता है ऊपर ऊपर मालूम है। ऊपर ऊपर कहने का मतलब क्या है कि बहुत डेप्थ में नॉलेज नहीं है। इसीलिए वो क्या होते हैं कि जब हम लोग कुछ अलग तरह का कॉम्प्लिकेटेड प्रोजेक्ट कर रहे होते हैं तो हम वहाँ पे फंस जाते हैं। देखो बहुत सारे लोग बोलते हैं एडवांस एडवांस एडवांस, एडवांस कुछ होता नहीं है, मैं हमेशा बोल देता हूँ एडवांस कुछ भी नहीं होता है। अगर आपको किसी टॉपिक में डेप्थ नॉलेज है तो आपका वही चीज़ एडवांस है। मैटर समझ में आ रहा है क्या? आप उसी को अप्लाई करके आप जितनी सारी चीज़ें चाहो आप बना सकते हो, है ना। ये बातें आपको समझ में आना चाहिए, राइट। तो यहाँ पे मैं हर एक चीज़ को बहुत ही डीपली एक्सप्लेन करने वाला हूँ। बिल्कुल मैंने कहा बहुत ही डीपली एक्सप्लेन हम लोग यहाँ पे करेंगे, बहुत ही लॉजिकल चीज़ों को हम लोग सीखेंगे, बहुत डेप्थ में जाएंगे यहाँ पे, राइट। तो ये सारे कॉन्सेप्ट को हम लोग बहुत डेप्थ में देखने वाले हैं। मैंने कहा कि एक ऊपर ऊपर आता है तो वो अलग बात है। हाँ, एक और बात कि जितने भी हम टॉपिक्स को यहाँ पे कर रहे होंगे ना, सारे टॉपिक्स के बाद मैं आपको कुछ प्रोग्रामिंग एक्सरसाइज करवाऊंगा, जिसके बाद आप थोड़ा सा लॉजिकली और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाओगे। बात समझ आ रहा है क्या? क्योंकि आपको वहाँ पे मैं सोचने के लिए कुछ टास्क दूंगा, एक टॉपिक में बताऊंगा और मैं एक प्रोग्राम करवाऊंगा, उसके बाद मैं आपको एक प्रोग्राम लिखने के लिए भी दूंगा। बात समझ आ रहा है क्या? सो that कि आप सोच पाओ कि कैसे हम लॉजिक अप्लाई करेंगे, राइट। मतलब मेरे कहने का मतलब बस इतना है कि हम लोग यहाँ पे प्रैक्टिस करने वाले हैं बहुत सारे, राइट। हाँ, अब इसके बाद मैं आता हूँ यहाँ पे लेवल टू में। एक बात मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे हम लोग किसी पार्टिकुलर प्रोजेक्ट पे काम नहीं करने वाले हैं, लेकिन यही चीज़ लोग समझ नहीं पाते हैं, राइट। बहुत सारे लोग कोर्स ज्वाइन जब कर लेते हैं तो समझ में आ जाता है, लेकिन कोर्स ज्वाइन करने से पहले बहुत सारे लोग सोच रहे होते हैं कि यार ये सब क्या बता रहे हो, आ, मेरे को कोई प्रोजेक्ट वगैरह बताना। देखो ऐसे में तो बहुत सारे प्रोजेक्ट बन रहे होंगे ना, थोड़ा सा आप इधर से उधर कर दिए, एक नया प्रोजेक्ट बन गया, मैटर समझ में आ रहा है क्या? उसी चीज़ में फिर थोड़ा सा कुछ और इंक्लूड कर दिए, एक सेंसर इंक्लूड कर दिए, वहां से मान लो उसका एल्गोरिथम आप चेंज कर दिए, लॉजिक चेंज कर दिए काम करने का, तो एक नया प्रोजेक्ट बन गया। मेरे कहने का मतलब बस इतना है कि यहाँ पे प्रोजेक्ट किसी पार्टिकुलर प्रोजेक्ट पे हम लोग काम नहीं करने वाले, लेकिन मैं आपको वो सारी चीजें बता दूंगा कि वो हर एक प्रोजेक्ट पे लग रहा होगा, बिल्कुल राइट। वो सारे कॉन्सेप्ट लगा करके आप किसी भी तरह का प्रोजेक्ट बना सकते हो। आप खुद डिसाइड करो कि क्या आप एक प्रोजेक्ट का कोडिंग सीख लोगे और दूसरा प्रोजेक्ट का मैं कोडिंग अगर आपको पूछूं और आप ना कर पाओ तो वो सही है, या फिर मैं आपको कुछ ऐसा चीज बता दूं जिससे आप सारे प्रोजेक्ट के लिए कोडिंग कर सकते हो, वो सही है। आप खुद डिसाइड करो। तो मेरा तो खैर यही टारगेट रहता है कि मैं आपको ऐसी चीजें सिखाऊं जो आप हर प्रोजेक्ट के लिए कोड लिख पाओ, राइट। फ्रेश कोड एकदम बिल्कुल अपना, आप जैसा चाहो वैसा प्रोजेक्ट आप बना पाओ, ओके। तो यहाँ पे फिर भी मैंने लेवल टू में आ, कुछ कुछ चीज़ें मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया हुआ है, जैसे कि सम बेसिक प्रोग्राम कह सकते हो, राइट, कंट्रोल सर्वो मोटर का, ये बस चीज़ें मैंने इसलिए एग्जांपल ये लिया हुआ है सो that कि मैं आपको कुछ एग्जांपल दे पाऊँ कि ऊपर में जो हमने सीखा हुआ है वो देखो कैसे अप्लाई करते हैं, है ना। और ऐसे ही सारे सारे मैं अप्लाई कर सकते हो जितनी भी तरह की चीज़ें होंगे। मैं आपको बताऊंगा बहुत ही डेप्थ में कि चीज़ें कैसे काम कर रहे होंगे। फिर भी यहाँ पे आप देख सकते हो, कंटेंट चेक कर सकते हो कि क्या क्या चीज़ों को मैं प्रोग्राम यहाँ पे बताने वाला हूँ। लेकिन अगेन मैं ये बात बोल दे रहा हूँ कि ऐसे ऐसे बहुत सारे कॉम्पोनेंट हैं, तो ऐसे ऐसे बहुत सारे कॉम्पोनेंट हैं, तो हर एक के लिए कोडिंग बताना किसी के लिए भी पॉसिबल नहीं है और आप सीख भी नहीं पाओगे तब ऐसे में। तो आपको मैं इन सब के पीछे का जो सबसे मेन चीज़ है ना, मैं वो आपको बता दूंगा सो that कि आप इनके लिए ऑटोमेटिक खुद से खुद कोड लिख सकते हो। चाहे जिस जिस तरह का भी सेंसर होगा आप उसको समझ जाओगे आराम से कि अच्छा इसका प्रोग्राम ऐसे बनेगा। बात समझ क्या, आप खुद समझ जाओगे। मैं आपको ऐसी चीज़ें बता दूंगा। तो ये रहा कोर्स का कंटेंट। दूसरा क्वेश्चन लोग हमेशा पूछते हैं कि ड्यूरेशन, पूछते नहीं है, ये बात बताना भी जरूरी है, ठीक है। और ड्यूरेशन कितना दिनों का होगा ये कोर्स? ये कोर्स जो होगा वो थर्टी डेज का होगा। बेसिकली ये कम से कम मैं बता रहा हूँ तीस दिनों का। अगर मुझे लगेगा कि नहीं यार कुछ चीज़ें छूट गया है, कुछ क्लासेस और जाने चाहिए, तो मैं डेफिनेटली और क्लासेस ले लूँगा। और ऐसा अक्सर होता है, जिन्होंने भी ये कोर्स किया हुआ है वो अपना फीडबैक देते हैं, तो मुझे भी अच्छा लगता है कि चलो वो बहुत ही अच्छा चीज़ सीख रहे हैं। और वो फीडबैक अगर आप देखना चाहो तो मैं उसको दिखा भी सकता हूँ, राइट। और जो लोग किए हुए ऑलरेडी, तो जरूर से जाकर के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि कोर्स करने के बाद आपको ये कोर्स कैसा लगा था, ओके। चलिए बहुत बढ़िया। उसके बाद हालांकि वो लोग तो वीडियो नहीं देख रहे होंगे ना, जो लोग ऑलरेडी मतलब कर चुके हैं कोर्स, है ना। चलो उसके बाद क्या है, उसके बाद ये है कि क्लास की टाइमिंग क्या होगी। हाँ, क्लास की टाइमिंग जो होगा बेसिकली रात में होगा। मान के चलो आपकी सात आठ बजे के आसपास, मतलब आठ साढ़े आठ, आठ मतलब आठ बजे के आसपास, आठ बजे से आधा घंटा इधर उधर हो सकता है, राइट। क्योंकि मैक्सिमम लोग क्या होता है ना कि जॉब वॉब कर रहे होते हैं या कुछ बिजनेस वगैरह या जो कुछ भी है उनका, तो उनको रात में ही टाइम मिलता है, इसीलिए मैंने क्लास का टाइमिंग रात में रखा हुआ है, ओके। अब अगर मान लो कि किसी दिन अगर आप क्लास नहीं कर पाते हो तो फिर उसका क्या, देखो हर क्लास का रिकॉर्डिंग आपको मिलेगा, सो that कि बाद में आपको अगर कहीं पे भी कुछ भी दिक्कत होता है तो आप उसको देख करके क्या कर सको, रिवाइज कर सको। और वो रिकॉर्डिंग आपको लाइफ टाइम दिया जाएगा, आप कभी भी उसको कहीं से भी देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो किसी दिन अगर क्लास छूट गया, मान लो नेटवर्क इशू है या फिर आप कहीं चले गए या फिर किसी तरीके से क्लास अटेंड नहीं कर पाए, तो इन सब चीज़ों के लिए मैंने आपको रिकॉर्डिंग दिया हुआ है, आप आराम से रिकॉर्डिंग देखना और रिविजन करना, राइट। तो ये बातें हैं। हालांकि मैं फिर से बता दे रहा हूँ कि अगर आप लाइव क्लास अटेंड करते हो तो रिकॉर्डिंग की जरूरत नहीं पड़ेगी, मुझे जहाँ तक लगता है, क्योंकि मैं बोला ना कि एक टॉपिक के बाद मैं एक एक से कम्युनिकेट करता हूँ कि आपको कोई डाउट है क्या, पर्सनली नाम ले लेकर के, राइट। तो क्लासेस बहुत ही अच्छे तरीके से चलते हैं, क्लासेस जूम पे चलेंगे, बिल्कुल जूम पे चलेंगे। जूम ऐप एक एप्लीकेशन है। देखो यूट्यूब में क्या होता है ना कि मान लो आपको कोई डाउट है, आपने वहाँ पे डाउट चिपका दिया कमेंट में, मैं देखा नहीं देखा, फिर रिप्लाई मतलब कर पाया कि नहीं रिप्लाई, वो अलग बात हो जाता है। और कभी कभी तो डाउट्स क्लियर करना भी पॉसिबल नहीं है चैट में या फिर कमेंट बॉक्स में, राइट। तो इसीलिए आप यहाँ पे पर्सनली मेरे से कनेक्ट होकर के सीखोगे। मैं आपको एक व्हाट्सएप ग्रुप में भी ऐड करूंगा, सो that कि अगर किसी भी तरह का प्रॉब्लम होता है तो आप वहाँ पे पोस्ट कर सकते हो और मैं हमेशा वहाँ पे रिप्लाई करता हूँ। बात समझ आ रही है क्या? चलो बहुत बढ़िया। उसके बाद यहाँ पे ये है कि certificate, हाँ बेसिकली कोर्स कंप्लीट होने के बाद certificate मिलेगा, लेकिन certificate ज़्यादा मैटर नहीं करता। मैं हमेशा बोलता हूँ, पता नहीं क्यों लोग certificate के पीछे भागते हैं, बट फिर भी अगर आपको चाहिए certificate तो मैं दे ही दूंगा, सबको certificate दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट certificate से ज़्यादा मैटर यहाँ पे करेगा नॉलेज, जो मेरा हमेशा से टारगेट रहता है, ओके। अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करना है आपको यहाँ पे जाना है, डिस्क्रिप्शन में ये मैं दे दूंगा, ठीक है ना, आप ये कंटेंट भी चेक कर लेना और उसके बाद ये भी चीज़ चेक कर लेना कि इसमें कैसे कैसे अप्लाई करना है। तो ये एक फॉर्म आपको दिखाई देगा, आपको बेसिकली यहाँ पे अपना नेम, ईमेल सब कुछ डालना है। यहाँ पे फ़ोन नंबर जो आप डालोगे वही नंबर पे कांटेक्ट किया जाएगा आपको और आगे का प्रोसेस बताया जाएगा। पेमेंट आपको क्लासेस से पहले ही करना है, लेकिन पहले अप्लाई करना है, उसके बाद आपको व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड किया जाएगा, उसके बाद आपको सारा प्रोसेस वहीं पे बता दिया जाएगा कि क्या इंस्टॉल करना है, आईडी पासवर्ड वगैरह जितना कुछ भी है सब कुछ वहीं पे दिया जाएगा और फिर पेमेंट वगैरह का जितना इन्फॉर्मेशन है सब वहाँ पे आपको बता दिया जाएगा, ओके। तो मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ कि आप जल्दी से जल्दी अप्लाई करोगे, क्योंकि मैंने फिर से कहा ना कि limited seat ही है। मैं हर किसी से एक एक का डाउट क्लियर, देखो प्रॉब्लम क्या है ना कि अगर मैं पचास स्टूडेंट अगर ले लिया, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर आप मेरे को नहीं लिए, मेरे को नहीं लिया। देखो मैं अगर फिफ्टी स्टूडेंट को ले लेता हूँ और फिर फिफ्टी स्टूडेंट्स अगर डाउट मैं क्लियर करके, क्योंकि ये चीज़ ही ऐसा है, बात समझ रहे क्या, मैं नहीं चाहता हूँ कि फॉर्मेलिटी निभाऊँ और मैं पैसों के लिए बस, ऐसा होता है ना कि पचास स्टूडेंट मैंने पैसों के लिए बस ये कर लिया और उसके बाद मैं किसी का डाउट नहीं क्लियर कर पा रहा पर्सनली, तो ये प्रॉब्लम जाता है, बात समझ रहे क्या। तो मैं ऐसा नहीं करता हूँ, मैं हर एक से कम्युनिकेट करता हूँ। एक टॉपिक के बाद मैं पूछता हूँ हर एक का नाम लेकर के आपको कोई डाउट है क्या, अगर कोई डाउट होता है तो मैं सबको साथ में लेकर के चलता हूँ, राइट। तो ये काफ़ी पसंद भी आता है लोगों को। तो मैं चाहता हूँ कि आप इसको ज्वाइन करो फटाफट से, जल्दी से जल्दी, लेकिन हाँ फिर बाद में मत बोलना कि मैं छूट गया, ओके। तो जाओ डिस्क्रिप्शन में आपको ये लिंक मिल जाएंगे सारे के सारे, अप्लाई कर देना है, आगे का प्रोसेस बताया जाएगा, व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड किया जाएगा। आप सारा इन्फॉर्मेशन सही सही देना, बहुत सारे लोग नंबर पता नहीं गलत देते हैं, और जो लोग दूसरे कंट्री से हैं वो लोग भी अप्लाई करें, ठीक है। मैं उनके लिए कुछ दूसरा तरीका अपना रहा हूँ, ओके। तो मैं सोच रहा हूँ उनको भी एडमिट करने का इस बार, okay. Thank you, bye bye.